नमस्कार दोस्तो कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ आप लोग दम अच्छे होंगी तो आपका फिर से स्वागत है हमारी एक और नए वीडियो में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम सिखने वाले हैं आप सफी का सबसे ज़्यादा फर्माइस किया हुआ गीत मिलन आसमान में होई तो अगर आप भी इस गाने को अपने कीवोड के उपर सीखना चाहते हैं तो वीडियो पर अंद तक बने रहें और अभे तक जिन्होंने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है ओ लोग सबसे पहले चानल को सब्सक्राइब करने ताकि हमारी हर एक नई वीडियो उनके पास तुरंद पहुच जाए तो बिना ज़्यादा देरी की हुई चलिए आप बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सीखते हैं इस सानदार गीत को अपने कीवोड के उपर तो दोस्तों गाने की जो पहली लायने मतलब जो इसका मुखडा है किस परकार से है मुखडे को एक बार मैं आपको बज़ा कर दिखा दे रहा हूँ फिर उसके बाद सुलमे करके स्टेप बाई स्टेप करके हम इसको सीखेंगे तो सुलमे करके सीखते हैं किस परकार से इसको हम बज़ाएंगे तो गाने की जो स्टार्टिंग है वो इस वाली बटन से होगी जी सार्प बटन और चोथी काली से हम कह सकते हैं किस परकार से बज़ाएंगे सुलमे करके सीखते हैं तो एक बार और इसे सीखते हैं किस परकार से फिर इसके बार दो बार से ही लाइन चलेगी फिर जो इसके आगे हो किस तरीके से तो किस तरीके से ये वाला पैटन बजाए जाएगा सुल में करके सीखते हैं एक बार और तो यहां से स्टार्टिंग हुई है डी सार को बटन से फिर इसके बार तो सुल में करके इस वाला पैटन को एक बार और सीखते हैं किस परकार से इसको मजाएंगी तो यह हमारा इस गाने का जो मुख्ला है पूरा कम्प्लेट हो गया है तो यह बार सुल में करके और हम इसको सीख लेते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से भजाना समझ में आजे तो अब इसके अंतरे को हम सीखते हैं अंतरा इसका किस परकांसे है तो सुल में करके समझते हैं अंतरे को किस परकार से बजाएंगी तो अंतरे की जो सुगात है वो यहां से होगी इस वाली बटन से दूसरी काली डी सार को बटन से तो किस परकार से सुल में करके पहले इतना हम सीखते हैं किस परकार से बजाएंगी फिर सुल में करके एक बार और सीखते हैं दूसरी लाइन को दोनों लाइन को मिला कर एक बार सीखते हैं फिर इसके बाद जो इसकी अगली लाइन है वो किस तरीके से हैं पहले तना हम सीखते हैं किस परकार से इसको हम बजाएंगे फिर तो इस वाल लाइन में यहाँ पर सी सार्व का हलका सक कड़ लेकर इसको बजाना है तो किस तरीके से एक बार सुल में करके और सीखते हैं फिर इसके आगे फिर से पैटर्न स्टार्ट हो जाएगा मुखड़े पाट वाला तो सुल में करके एक बार और हम पूर्य अंतरे को सीख लेते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से बजाना याद हो जाए तो फटा फट करके एक बार और सीखते हैं करके एक बार और सीखते हैं तो ये हमारा अंतरा भी पूरा कंप्लेट हो गया है तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो के माधम से आपको इस पूरे गाने को बजाना कीबोर की उपर आसानी के साथ समझ में आया होगा अब इस गाने का जो दूसरा वाला अंतरा है सेम इसी तरीके से है उसमें कोई बदलाव नहीं होगे ना कोई पैटन बदलेगा और ना कोई बटन बदलेंगे तो आसा करता हूँ कि आज की इस वीडियो के माधम से आपको इस जाने को बजाना अपने कीबोर की उपर समझ में आया होगा और साथ ही आसा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो आपको जड़ा सभी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करतीजी और चानल का हमारे अगर नया है हो तो प्लेज यार चानल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को ओल पे दबा दीजी सब्सक्राइब को बटन आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा उसको प्रेश करके आप चानल को सब्सक्राइब कर लिजी और साथ ही दबा दीजी उस बेल वाले आकन को ओल में ताकि माले आने वाली हर एक नई वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुचे आ और वीडियो में किसी और गाने के साथ तब तक आप हसते नहीं, मुस्कुराती नहीं, गाती नहीं, बजाती नहीं, जाहिंद, जावाराद